Hello students, welcome again to learn with dritiman. आज हम करने वाले हैं हिन्दी शिक्षण के बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न, जो कि हमने जो पहले प्रश्न किए हैं उनसे थोड़े से अलग हैं और इनकी जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे आप उतने ही अच्छे मार्क्स जो है वो आपके एग्जाम में आएंगे। तो बहुत जरूरी है आपका प्रैक्टिस करना। तो आपके 20 में से कितने मार्क्स आते हैं ये आप बताइएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन 1, व्याकरण की समझ को संदर्भ परक प्रश्नों के माध्यम से आंकना क्या पूर्णतः उचित है, आंशिक रूप से उचित है, पूर्णतः असंभव है या बिल्कुल अनुचित है? तो आपको ध्यान से प्रश्नों को पढ़कर और आंसर जो है वो लगाना है। इसी तरीके के प्रश्न आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे और आज बहुत ही बिल्कुल नए प्रश्न हैं। व्याकरण की समझ को संदर्भ परक प्रश्नों के माध्यम से आंकना, आंसर है पूर्णतः उचित है, क्योंकि हम बात कर रहे हैं संदर्भ परक प्रश्नों के माध्यम से आंकना। ठीक है, तो वहां व्याकरण की समझ को संदर्भ परक प्रश्नों के माध्यम से आंकना पूर्णतः उचित है। नेक्स्ट है, उच्च प्राथमिक स्तर पर बच्चों की हिंदी भाषा की क्षमता के आकलन में प्रकार्य परक पक्ष पर बल देने का आशय है भाषा प्रयोग पर बल देना, भाषा के कार्यों को बढ़ावा देना, भाषा प्रयोग का पक्ष बताना या भाषा के कार्यों की सूची बनाना। देखिए हिन्दी शिक्षण है, बस यहाँ पर शब्दों की ही हेराफेरी है। यदि आपको शब्द ही अच्छे से समझ में आ गए तो आप उचित आंसर पर पहुंच जाते हैं। तो उच्च प्राथमिक स्तर पर बच्चों की हिंदी भाषा की क्षमता के आकलन में प्रकार्य परक पक्ष पर बल देने का आशय होता है कि भाषा प्रयोग पर बल देना। ठीक है, याद रखना है, भाषा प्रयोग पर बल देना जो है वह हिंदी भाषा की क्षमता के आकलन में महत्वपूर्ण पक्ष है। नेक्स्ट है, नेहा अपनी बात कहते समय अपनी मातृभाषा के शब्दों का प्रयोग करती है, तो आप क्या करोगे? नेहा जो है वह अपनी बात करते समय अपनी मातृभाषा के शब्द का प्रयोग करती है, तो क्या करोगे? लक्ष्य भाषा के शब्द का प्रयोग करते हुए सहजता से उस वाक्य को दोहराएंगे, उसे डांटेंगे कि वह अपनी भाषा के शब्दों का प्रयोग ना करे, उसे बताएंगे कि किसी शब्द विशेष को क्या कहते हैं, उसे बताएंगे कि ये शब्द गलत है। देखिए नेहा की जो मातृभाषा है उसको इग्नोर नहीं करना है, पहली बात तो ये, इसलिए सेकंड ऑप्शन तो गलत है कि उसे डांटेंगे। फोर्थ गलत है कि उसे बताएंगे ये शब्द ही गलत है। तो देखिए उचित आंसर होगा कि लक्ष्य जो है, जिस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए भाषा सिखाई जा रही है तो वहां भाषा के शब्द का प्रयोग करते हुए सहजता से उसके वाक्य को दोहराएंगे। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन 4, भाषा की कक्षा में यह जरूरी है कि भाषा की पाठ्य पुस्तक पर विशेष ध्यान दिया जाए, बच्चे मानक भाषा में ही बातचीत करें, भाषिक पृष्ठभूमि के आधार पर किसी को पीछा न छोड़ा जाए या बच्चों की अधिक से अधिक परीक्षाएं ली जाएं।
तो हम इतने सारे प्रश्न जो हैं वो सॉल्व कर चुके हैं। तो अब तक ये चीज तो समझ में आ ही गई होगी कि हमें भाषा की शिक्षा में जरूरी नहीं है, चाहे वो हिन्दी शिक्षण हो, सामाजिक शिक्षण हो, गणित शिक्षण हो या विज्ञान शिक्षण हो, बच्चों की अधिक से अधिक परीक्षाएं ली जानी, ये तो बहुत गलत बात है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा कि बच्चे भाषिक पृष्ठभूमि के आधार पर किसी को पीछा ना छोड़ा जाए, यानी जो भी भाषा है, जो भी उनका बैकग्राउंड है, जिस भाषा से वो आए हैं, उनको आधार मानकर ही उनके आगे का जो लक्ष्य है वो उस प्राप्त करने के लिए उनको बताना चाहिए। ठीक है, भाषिक पृष्ठभूमि के आधार पर किसी को पीछा पीछे नहीं छोड़ा जाएगा। ठीक है, देखिए बच्चे मानक भाषा में ही बातचीत करें, केवल स्टैंडर्ड लैंग्वेज में बात करें, नहीं, ये बात तो गलत होगी, क्योंकि उनकी खुद की भाषा है, उनमें उनको इजी ज्यादा पड़ता है। उनकी भाषा का सम्मान करते हुए फिर मानक भाषा सिखाई जानी चाहिए। भाषा की पाठ्य पुस्तक पर विशेष ध्यान दिया जाना चाहिए, नहीं, पाठ्य पुस्तक पर ही केवल ध्यान नहीं देना है। और फोर्थ ऑप्शन जो है वो तो गलत हो ही जाता है। नेक्स्ट है, उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण का उद्देश्य है। उच्च प्राथमिक स्तर पर देखिए प्राथमिक स्तर होता है एक से लेकर पांचवी क्लास तक, ठीक है। उसके बाद उच्च प्राथमिक स्तर जो है वह क्या होता है, छठी से आठवीं तक। तो उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण का उद्देश्य है व्याकरण के नियमों को कंठस्थ कराना, भाषा की विभिन्न संरचनाओं का यांत्रिक अभ्यास करना, सभी साहित्यिक विधाओं में लेखन की कुशलता विकसित करना, भाषा की बारीकी और सौंदर्य बोध को समझने की क्षमता का विकास करना। तो भाषा शिक्षण का मुख्य उद्देश्य क्या है? सबसे पहले हम यहाँ गलत कर लेते हैं कि व्याकरण के नियमों को याद कराना, रट, रटाना, ये तो गलत हो गया, इसको तो आप हटा ही दें। उसके बाद देखिए भाषा की विभिन्न संरचनाओं का यांत्रिक अभ्यास करना, ये भी गलत हो जाता है। अब दो ऑप्शन बचते हैं, इनमें से आपका सही उत्तर क्या होगा? तो आंसर होगा कि भाषा की बारीकी, सौंदर्य बोध को समझने की क्षमता का विकास करना ही भाषा शिक्षण का उद्देश्य है। नेक्स्ट है, भाषा शिक्षण में पाठ्य पुस्तक के अतिरिक्त कौन सा सबसे कम प्रभावशाली है? सबसे कम प्रभावशाली है। देखिए पाठ्य पुस्तक उसको तो शामिल कर लिया है, उसके अतिरिक्त कौन सा कम प्रभावशाली है? प्रश्नों के उत्तर लिखना, संवाद अदायगी, परिचर्चा करना, घटना वर्णन करना। एक बात तो ये चीज याद रखनी है कि जितनी ज्यादा भाषा जो है वो बच्चा बातचीत करते वक्त, अपनी कोई भी घटना है उसको वर्णित करते वक्त, ठीक है, वाद विवाद करते वक्त जितनी भी उसके भाषा निकल के आती है, जो भी वह उस चीज से जितना उसे गेन होता है वह नहीं हो सकता है प्रश्नों के उत्तर लिखने से। तो यह सबसे कम प्रभावशाली होती है। नेक्स्ट है, हर व्यक्ति को मैंने ही सच्चाई दिखाई वाक्य पर चर्चा करने का उद्देश्य क्या है? तो क्या उद्देश्य है इसका? बच्चों को संज्ञा के प्रयोग का ज्ञान कराना, बच्चों को सर्वनाम के प्रयोग का ज्ञान कराना, बच्चों को क्रिया के प्रयोग का ज्ञान कराना। देखिए तीनों ही व्याकरण के नियमों का ज्ञान कराना इसकी बात कर रहे हैं।
नेक्स्ट है, बच्चों को भाषा की नियमबद्ध प्रकृति की पहचान और उसका विश्लेषण करना सिखाना। तो क्या उद्देश्य होगा? भाई भाषा शिक्षण का उद्देश्य ही यह होता है कि व्याकरण के नियमों का ज्ञान ना कराकर भाषा की नियमबद्ध प्रकृति की पहचान और उसका विश्लेषण करना सिखाना ही उद्देश्य है। नेक्स्ट है, लेखन क्षमता का विकास करने के संदर्भ में आपके लिए सबसे महत्वपूर्ण क्या है? हमें यहाँ पर क्या चीज नोट करनी है? लेखन क्षमता का विकास। फर्स्ट है सुंदर लेखन का अभ्यास, सेकंड है मानक वर्तनी का प्रयोग, थर्ड है सुनी पढ़ी समझी हुई बातों को स्वाभाविक लिखित अभिव्यक्ति, फोर्थ है दिए हुए बिंदु और निर्देश के आधार पर निबंध लिखना। तो इसका सही उत्तर होगा, देखिए लेखन क्षमता का विकास करना है तो जितना ज्यादा वो बच्चा सुनी पढ़ी और समझी गई बातों को स्वाभाविक प्राकृतिक रूप से लिखेगा, अपनी अभिव्यक्ति जो है वह लिखेगा, तो उससे वह बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी लेखन क्षमता में, जिससे उसका विकास होगा। ठीक है, नेक्स्ट है नाइन, भाषा की पाठ्य पुस्तक में हिंदी तर भाषाओं को भी जगह मिलनी चाहिए, हिंदी के हिंदी तर यानी हिंदी के अलावा। इस कथन के समर्थन में कौन सा तर्क काम करेगा? फर्स्ट, इससे भाषाओं के बीच द्वंद्व नहीं होगा। सेकंड, इससे भाषागत विविधता को सही रूप से संबोधित किया जा सकता है, यानी भाषागत विविधता यानी भाषा जो विभिन्न प्रकार की भाषाएं हैं उनको भी यहाँ शामिल किया जा सकेगा, विविधता पता चलेगी। ठीक है, इससे भारत की सभी भाषाओं को स्थान दिया जा सकेगा। अब देखिए एक पुस्तक है उसमें भारत की सभी भाषाएं हो जाएं इतना तो संभव नहीं हो पाएगा। फोर्थ है, इससे त्रिभाषा सूत्र का पालन किया जा सकेगा। अब त्रिभाषा में केवल तीन ही भाषा शामिल होंगी। यहाँ हमें अगर हमें उपयुक्त आंसर देखना है तो हमें उस चीज को देखना होता है जिससे कि हमारा आंसर जो है वो पूरा हो जाए क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। तो भाषा की पाठ्यपुस्तक में हिंदी तर भाषाओं को जगह मिलनी चाहिए, यह तर्क काम करेगा यदि भाषागत विविधता को संबोधित करेंगे। ठीक है, पूरक पाठन, पूरक पठन सामग्री का उद्देश्य क्या है? भाषा की नियमबद्धता को सिखाना, शिक्षक की सहायता से बच्चों को पढ़ना सिखाना, द्रुत गति से पठन की योग्यता का विकास करना या सहपाठियों की सहायता से पढ़ना सिखाना। अब यहाँ दो ऑप्शन जो हैं वो तो मैं रॉन्ग ही कर देती हूँ, और वो कौन-कौन से कि पठन सामग्री का उद्देश्य, पूरक पठन सामग्री का उद्देश्य भाषा की नियमबद्धता को, नियम को सिखाना नहीं हो सकता, और सहपाठियों की सहायता से पढ़ना सिखाना ये भी नहीं होता, वो तो केवल एक हेल्प हो जाती है। ठीक है, लेकिन पूरक पठन सामग्री का मुख्य उद्देश्य होता है कि बच्चा जो है वो द्रुत यानी कि बहुत अच्छी तेज गति से पढ़ने की योग्यता का विकास कर सके।
नेक्स्ट है, हिंदी भाषा के प्रश्न पत्र में आप किस सवाल को सबसे अधिक बेहतर मानेंगे? संज्ञा की परिभाषा बताइए, लाल बहादुर शास्त्री के बचपन का नाम क्या क्या था, बाबा भारती क्यों उदास थे, और अगर आप बाबा भारती की जगह होते तो क्या करते? अब देखिए इस प्रश्न में जो ऑप्शन दिए गए हैं उसमें आपको ये याद रखना है, हमने जो थ्योरी पढ़ी थी जिसमें हम देखते हैं गिलफोर्ड ने अपसारी और अभिसारी चिंतन, ये दोनों चीजें बताई थी। तो अपसारी का क्या अर्थ होता था? अपसारी का अर्थ होता था कि बहुत दिशाओं में जाकर सोचना, ठीक है, और अभिसारी का अर्थ होता था केवल एक दिशा में जाकर सोचना, जो केवल एक ही आंसर उपयुक्त दे उस प्रश्न का। लेकिन हमें बच्चों को क्या सिखाना है कि वो केवल एक प्रश्न का एक आंसर ना देकर कई दिशाओं में दौड़ें, अपना दिमाग दौड़ाएं, चिंतन का विकास करें, ठीक है। अब यहाँ पर चारों में से ऑप्शन में से संज्ञा की परिभाषा दीजिए, तो ये बच्चा जो है वो बुक में से पढ़ के इसका आंसर दे देगा, यहाँ उसका कोई भी चिंतन नहीं हो रहा है। लाल बहादुर शास्त्री के बचपन का क्या नाम था, यहाँ भी नहीं हो रहा है, केवल उपयुक्त आंसर आएगा, पूरी क्लास का एक ही उत्तर होगा। बाबा भारती क्यों उदास थे, यह भी वह चैप्टर पढ़ के और उसका आंसर दे देगा। लेकिन देखिए अंतिम आंसर जो है, अगर आप बाबा भारती की जगह होते तो क्या करते। अब सभी प्रश्न, इस प्रश्न के आंसर जो है सभी बच्चों के अलग अलग होंगे, उनकी थॉट जो है वो बाहर आएगी, तो ये सबसे उपयुक्त है। नेक्स्ट है, कविता शिक्षण के संदर्भ में आप किस बिंदु को सर्वाधिक महत्व देते हैं? किस बिंदु को देंगे कि कविता एक निश्चित अर्थ होता है, कविता के एक से अधिक अर्थ हो सकते हैं, कविता में सामाजिक परिस्थितियों की झलक नहीं होती है, कविता में राजनीतिक परिस्थितियों की झलक नहीं होती है। तो इनमें से सबसे उपयुक्त आंसर क्या होगा? तो देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, लेकिन यहाँ पर थोड़ा वन हंड्रेड ट्वेल्व आ गया है, ठीक है। तो इसका आंसर होगा कविता के एक से अधिक अर्थ हो सकते हैं। तो हमें कविता शिक्षण कराते समय इस बात पर विशेष ध्यान देना चाहिए। नेक्स्ट है, कोई भी भाषा पुस्तक तभी सफल मानी जाएगी जब वह बच्चों में साहित्य की धरोहर और वर्तमान साहित्य के प्रति उत्सुकता बनाए, वह बच्चों को प्राचीन साहित्य की पूरी जानकारी दे, वह बच्चों को व्याकरण के नियमों से परिचित कराए, या वह बच्चों को केवल प्रसिद्ध साहित्य से परिचित कराए। तो देखिए जहां पर समझाने की बात होती है वहां मैं आपको समझाती भी हूं, जिससे कि और प्रश्न जो है वो इसी के तरीके के आप कैसे हल कर पाएंगे। तो कोई भी भाषा पुस्तक तभी सफल मानी जाएगी जब वह बच्चों में साहित्य की धरोहर, वर्तमान साहित्य के प्रति उत्सुकता बनाए रखे, ठीक है। हमारे जो साहित्यिक धरोहर हैं प्राचीन, उसको भी ध्यान में रखे और वर्तमान साहित्य के प्रति भी उत्सुकता बनाए रखे। अब तीनों ऑप्शन को देखिए कि वह बच्चों को प्राचीन साहित्य की पूरी जानकारी दे, केवल प्राचीन साहित्य की, तो वर्तमान का क्या होगा? बच्चों को व्याकरण के नियम हमें ये नहीं रटाने हैं, वह बच्चों को केवल प्रसिद्ध साहित्य से परिचित कराए, नहीं, तो फिर प्राचीन साहित्य छूट जाते हैं, ठीक है। तो उपयुक्त आंसर होगा वन।
भाषा की कक्षा को एक समावेशी कक्षा बनाने के लिए आवश्यक है। अब समावेशी कक्षा का अर्थ, इंक्लूसिव क्लास का अर्थ क्या होता है? सभी को शामिल करना, ठीक है, सभी तरीके के जो बच्चे होते हैं उनको शामिल करना। फर्स्ट है पाठ्यक्रम को कम कर दिया जाए। भाई समावेशी कक्षा है तो क्या करोगे आप, जो करिकुलम है, जो आपका पाठ्यक्रम है उसको कम कर दोगे। भाषाई कुशलताओं का आकलन ना किया जाए, विभिन्न प्रकार की दृश्य श्रव्य सामग्री का उपयोग किया जाए या पाठ्य पुस्तक के पाठ कम कर दिए जाए। अब फर्स्ट और फोर्थ ऑप्शन जो है वो तो गलत हो जाते हैं, क्योंकि इनके करने से समावेशी कक्षा जो है वो अच्छी साबित नहीं होती है। पाठ्यक्रम को कम करने से क्या होगा, कुछ नहीं, और पाठ्य दोनों में ही एक ही बात है। तो आंसर होगा कि यदि समावेशी कक्षा है, सभी तरीके के बच्चे हैं, तो वहाँ दृश्य श्रव्य इन सामग्रियों का उपयोग किया जाए जिससे कि सभी बच्चों को उचित शिक्षा प्राप्त हो सके। नेक्स्ट है अंतःवाक्य संकल्पना किससे संबंधित है। तो देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट थ्योरी भी हमने पढ़ ही ली है साइकोलॉजी के अंदर, यदि आपने नहीं पढ़ी है तो उसको पढ़िएगा, क्योंकि अब आप खुद ही देखिए कि हिन्दी शिक्षण में भी साइकोलॉजी के प्रश्न आते हैं। इसी तरीके से आप जो भी शिक्षण करेंगे, जो भी शिक्षण विधियां करेंगे, वहां पर जो साइकोलॉजी की थ्योरी है वो वहां पर होती है। तो यदि आप साइकोलॉजी में अच्छे से नहीं पढ़ पाएंगे तो यहाँ भी आप प्रश्न हल नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ देखकर ही पता लग रहा है कि अंतर्वाक्य संकल्पना किससे संबंधित है, वाइगोत्स्की से संबंधित है। नेक्स्ट है भाषा और चिंतन में संबंध होता है, यह कथन पूर्णतः सही है, आंशिक रूप से सही है, पूर्णतः गलत है या व्यर्थ का ही है। भाषा यानी भाषा और चिंतन, इनका बिल्कुल सीधा संबंध होता है, तो यह कथन पूर्णतः सत्य है। नेक्स्ट है भाषा शिक्षण के अंतर्गत श्रव्य सहायक सामग्री का उपयोग किसमें होता है। भाषा शिक्षण कराएंगे तो वहां पर जो श्रव्य सहायक सामग्री है, श्रव्य यानी कि सुनने वाली, ठीक है, तो उन सामग्री का उपयोग किसमें होता है, शुद्ध उच्चारण में करने में होगा, शुद्ध लिखने में होगा, शुद्ध पढ़ने में होगा या उपरोक्त में से किसी में नहीं होगा। तो देखिए बहुत ही आसान सा प्रश्न है ये कि श्रव्य यानी सुनने वाली सहायक सामग्री का उपयोग किसमें होगा, ताकि हम सुन सकें और उसके बाद उसका शुद्ध उच्चारण कर सकें। नेक्स्ट है भाषा शिक्षण में परंपरागत उद्योतन सामग्री के रूप में बहुत अधिक सहायक किसे समझा जाता है। तो यहाँ बात हम कर रहे हैं आधुनिक उद्योतन सामग्री और परंपरागत उद्योतन सामग्री। तो परंपरागत उद्योतन सामग्री में पाठ्य पुस्तक, रेखाचित्र, श्यामपट्ट और चित्र, इनमें कौन सी सहायक होती हैं? देखिए यहाँ परंपरागत यानी कि पुरानी, अब परंपरागत उद्योतन सामग्री में रेखाचित्र या चित्र, ये तो हमारी आधुनिक उद्योतन सामग्री है। फर्स्ट और थर्ड ऑप्शन में से ही आपको सही आंसर देखना है। तो यहाँ पर जो पाठ्य पुस्तक है यह परंपरागत उद्योतन सामग्री है। नेक्स्ट है उच्च प्राथमिक स्तर पर कहानी रचना के लिए उपयोगी सामग्री होगी। कहानी रचना के लिए श्यामपट्ट, चित्र कथाएं, फ्लैश कार्ड या ये सभी। तो इसका सही उत्तर होगा कि उच्च प्राथमिक स्तर पर भाई ये तीनों ही कहानी रचना के लिए उपयोगी सामग्री हैं।
आज का अंतिम प्रश्न है, क्वेश्चन ट्वेंटी है ये, क्रियात्मक अनुसंधान में शोधकर्ता। अब देखिए सामाजिक शिक्षण में हम क्रियात्मक अनुसंधान जो है वो देखते हैं, तो अनुसंधानकर्ता में, क्रियात्मक अनुसंधान में फर्स्ट ऑप्शन देखिए, कोई भी व्यक्ति हो सकता है, विद्यालय या उससे संबंधित व्यक्ति जैसे शिक्षक, छात्र, प्राचार्य आदि हो सकते हैं, स्नातकोत्तर शिक्षक या इनमें से कोई नहीं। तो जो क्रियात्मक अनुसंधान है, एक्शन रिसर्च, इसमें जो शोध करता है, जो शोध करने वाला है वो कौन हो सकता है? तो एक तो ये बात हमें ये पता है कि क्रियात्मक अनुसंधान जो है वो विद्यालय में होता है, ठीक है। तो इसका सही उत्तर होगा कि विद्यालय में या उससे संबंधित व्यक्ति जैसे शिक्षक, छात्र, प्राचार्य, ये सभी हो सकते हैं शोधकर्ता क्रियात्मक अनुसंधान में, ठीक है। तो आज ये 20 प्रश्नों में से आपने कितने सही किए हैं आपको ये बताना है, और आपको ये प्रश्न जो है उनको इसी तरीके से प्रैक्टिस करनी होगी और ऐसे ही प्रश्न आपके एग्जाम में आएंगे। तो यहाँ आपके 20 में से 20 यदि आते हैं तो ये सोचिए आपकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.